आज हमारे साथ जानिए हतेली में बनने वाले चांद से कैसा होगा जीवन साथी उंगलियों पर चांद बनने का मतलब हस्त रेखा का अध्यन करके हम अपने बविश्य के बारे में जान सकते हैं सभी लोगों के हाथों के रेखाएं अलग-अलग होती हैं किसी की हाथ की रेखाएं मोटी होती हैं तो किसी की पतली और किसी की छोटी अगर किसी की हतेलियों में आधा चांद बनता है तो आए जानते हैं इसका क्या मतलब होता है हतेली पर बनी हर्ट लाइन हर्ट लाइन से हम अपने भविशे और वेवाईग जीवन के बारे में जान सकते हैं हम हर्ट लाइन को देख कर यह भी जान सकते हैं कि हमारा वेवाईग जीवन कितना सफल होगा हर्टनेर्स की आपस में बॉंडिंग कैसी होगी हर्ट लाइन से जाने अपना भविश्य अगर आपकी हर्ट लाइन छोटी उमिली से लेकर दूतरी उमिली पर जाकर खतम हो जाती है तो ये आपके भविश्य की घटनाओं के बारे में बताती है हथेलियों पर बना आधा चंद्रमा जिसकी हाथ में आधा चंद्रमा बनता है वे बड़े ही तेज दिमाग वाले और चामिंग होते हैं हर परिष्थिते में अपने आप को ढाल लेते हैं तदा इनका वेवाईक जीवन भी बहुत अच्छा होगा हार्ट लाइन का सीधा होना अगर आपके हाथ में हार्ट लाइन से चंद्रमा ना बन कर सीधी रेखाए दिखाए दे तो इसका मतलब यह है कि आप बड़े ही शांत प्रिये इंसान हैं और शांत रहकर काम करने में विश्वास करते हैं हार्ट लाइन का उपर होना धतेलियों में हाइट लाइन उपर नीचे हो तो ऐसे लोगों को बुजुर्बों का साथ पसंद होता है और उनके साथ समय बिताना अच्छा लगता है आपके दिल में बड़ों के लिए इज़त और सम्मान है यूट्यूब पर लाइक का बटन जरूर दबाईए और वीडियो को सबके साथ शेर करना मत भूले आप हमारे चानल को सबस्क्राइब करके नोटिफिकेशन की बेल दबाना मत भूले